So hi guys HARSHIT Yadav welcome back to my channel. तो भाई फाइनली अपने चैनल पर scorpion की वीडियो आ चुकी है, वो भी एकदम टॉप वेरिएंट Z8 luxury. इसका फुल कवर करवा लेता हूँ कैसी फीचर्स मिलते हैं, क्या मिलते हैं। सबसे पहले तो हेडलाइट आपको एलईडी मिल जाती है विद डायनामिक स्वाइप इंडिकेटर्स, नीचे आपको DRL with projector fog lamps, grill पे आपको थोड़ा बहुत क्रोम मिल जाता है, महिंद्रा का लोगो नया वाला, नीचे ओपन ग्रिल। अब पूरा कवर करवाऊंगा भाई, सच में इसका नाम BIG DADDY OF SUV है या ऐसी बना हाइप बना रखी है। वैसे तो गाड़ी खूब चौड़ी है, अच्छे हाइट भी सही है इसकी, पुरानी वाली से फिर भी ठीक है, लेकिन पुरानी वाली अपनी जगह है, अभी भी वो आती है, और ये वाली अपनी जगह है, ये भी आती ही है। पुरानी वाली क्लासिक के नाम पे कर दी और ये scorpio N. टायर की तरफ बढ़ते हैं तो डायमंड कट इसमें अलॉय व्हील आते हैं। टायर साइज है दो सौ पचपन साठ आर अठारह। मैनुअल जेड एट लग्जरी में आपको सेवनटीन इंचेस के मिलते हैं अलॉय व्हील। और भी पे आपको इंडिकेटर मिल जाता है। बाकी क्लैडिंग भी फुल अच्छे से दे रखी है, नीचे आपको फुटस्टेप भी मिल जाता है और डोर हैंडल पे आपको क्रोम विद रिक्वेस्ट सेंसर भी मिल जाता है। एंड इसमें आपको 1919 की चौड़ाई मिलती है विड्थ, एंड ग्राउंड क्लियरेंस आपको वही अपना 187 एम एम का। बाकी साइड लुक अपनी कुछ ऐसी हो गई थी। डोर पे आपको गार्निश मिल जाता है, पूरे यहाँ से कंटिन्यू करके घुमा फिरा के आपको यहाँ पे छोड़ दिया जाता है। ऊपर आपकी रूफ रेल्स भी होता है, जिससे गाड़ी थोड़ी ऊंची सी और दिखने लग जाती है। बैक लुक अपनी कुछ ऐसी मिल जाती है, ठीक है। ऊपर आपको shark fin antenna, high stop lamp, जो भाई कंपनी स्टार्टिंग से ही scorpio में लाइट ला रही है ना, एकदम ऊपर से और फिर नीचे तक आती है ना। खैर पुराने वाले में डी टाइप आती है, इसमें थोड़ी सी अलग आती है। पीछे भी आपको डायनेमिक स्वाइप इंडिकेटर्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको रिवर्स लाइट मिलती है एंड पीछे की साइड आपको फोर पार्किंग सेंसर भी मिल जाते हैं इसमें। और बूट में भी आपको एक रिक्वेस्ट सेंसर ऑफर कर दिया गया है। बाकी रियर लुक अपनी कुछ ऐसी थी, वाइपर थोड़ा अलग तरीके का दिया गया है और डिफॉगर भी मिल जाता है इसमें। बाकी गाड़ी कैसे लग रही है आपको प्लीज़ कमेंट करके बता देना, ठीक है। और चाबी अपनी कुछ ऐसी है, नया महिंद्रा का लोगो, लॉक, इसको प्रेस करके रखोगे तो ये बूट भी ओपन हो जाती है और नीचे सबसे नीचे आपको अनलॉक का बटन। और पता नहीं मैं महिंद्रा वालों क्या ही दिक्कत हो रही है, चाहे कोई सी भी गाड़ी ले लो, एक्सयू ले लो, scorpio ले लो, टॉप वेरिएंट में जाओ, फ्लिप की देनी है कंपनी को, पता नहीं भाई क्या ही हो रहा है। जबकि गाड़ी में रिक्वेस्ट सेंसर आता है, चाबी की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती। थोड़ी ये देखने में भी अजीब सी लगती है फ्लिप की, भाई एकदम बेकार सी लगती है, ठीक है। अब अंदर की साइड आ जाते हैं तो आपको यहाँ पे लेदर यूज़ कर दिया गया है, पूरा ब्राउन एंड ब्लैक की थीम दे रही है। नीचे आपका magazine holder, bottle holder, lock unlock का बटन, चाइल्ड लॉक सेफ्टी और चारों पावर विंडो भी मिल जाती है इसमें। यहाँ से आप अपना O R V M adjust कर सकते हो। यहाँ पे आपको स्पीकर मिलता है और यहाँ से आप अपने लंबा सपोर्ट और रिक्लाइन या आगे पीछे सीट अपनी कर सकते हो इलेक्ट्रॉनिकली। बाकी अंदर बैठे, अंदर पूरा बैठ के दिखाता हूँ, एकदम गाड़ी स्टार्ट कर दी, ठीक है, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी रहे तो लाइक भी कर देना, ऐसी और वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब भी कर लो। बाकी अपना स्टीयरिंग आपको कुछ ऐसे मिल जाता है। अब एंड राइट साइड में आपको front parking sensor on off करने का बटन मिल जाता है एंड उसके ऊपर engine start stop button. AC के वेंट्स आपको यहाँ मिलते हैं यहाँ पे ट्विटर। बाकी गाड़ी एकदम फुल लग्जरी है भाई, कोई दिक्कत नहीं लेने में, लेने की ले सकते हो। अब भाई फ़िलहाल गाड़ी स्टार्ट करते हैं, ब्रेक पेडल दबाया और ये बटन दबाया, भाई गाड़ी इतनी स्मूथ है ना, कोई साउंड नहीं गाड़ी स्टार्ट होती है जब। स्टीयरिंग भी इतना लाइट है भाई, बहुत ज़्यादा। इसके इंफोटेनमेंट सिस्टम पे आते हैं तो देख लो। राइट साइड में आपको स्पीडोमीटर, लेफ्ट साइड में टेकोमीटर, नीचे आपको यहाँ पे फ्यूल गेज भी मिल जाता है। बाकी स्टीयरिंग कंट्रोल मिल जाते हैं आपको गाड़ी में। राइट साइड से आप अपनी एमआईडी कंट्रोल कर सकते हो, कुछ भी करना हो एमआईडी में माइलेज, एवरेज एवरेज माइलेज एक ही बात है वैसे, कुछ भी देखना हो देख सकते हो। और लेफ्ट साइड से अपना स्टीरियो कंट्रोल कर सकते हो। आपको गाड़ी में टीपीएमएस भी मिल जाता है, लेकिन ऐसी गाड़ियों के लिए वो बहुत छोटी सी चीज़ हो गई है। हैंड ब्रेक आपको ऐसा मिल जाता है और पूरा लेदर से कवर है, ये पूरा नीचे भी नहीं जाता, पता नहीं क्यों लेदर बीच में अटक जाती है। बाकी डुअल जोन आपको एसी मिल जाता है ऑटोमेटिक, ठीक है। Drive mode, hill descent control, traction off, बीच से आप हैजार्ड लाइट ऑन ऑफ कर सकते हो। इसमें आपको फ्रंट एंड रियर दोनों साइड कैमरा मिल जाता है। एंड स्टीरियो की स्क्रीन साइज भाई पता है कितना है इसमें, आठ इंच का सिर्फ। वैसे देखने में बड़ा लगता है, साइड में बॉर्डर बहुत बड़ा कर दिया। यहाँ पे भी आपको एक स्पीकर मिल जाता है एकदम बीच में, ठीक है। गाड़ी एक नंबर है भाई, कोई दिक्कत नहीं है। ऊपर आपको सनवाइजर में ड्राइवर साइड सिर्फ टिकट होल्डर मिलती है। बीच में आपको वही डे नाइट वाला I R V मिलता है मैनुअल। यहाँ से आप अपनी सनरूफ ऑपरेट कर सकते हो। यहाँ पर आपको सब चीज़ के फंक्शन मिल जाते हैं, सनरूफ, लाइट, सब कुछ। लेकिन आपको इसका सनरूफ का ब्लाइंड पता है भाई, मैनुअल हटाना पड़ेगा, ऑटोमेटिक नहीं हटता है। और सनरूफ एकदम छोटी सी मिलती है, मिनी साइज, पेनोरामिक नहीं आती इसमें, वो सिर्फ एक्स you we seven hundred में ही अवेलेबल होती है। सारे कंट्रोल्स के नीचे आपको सनग्लास होल्डर मिल जाता है। बाकी पैसेंजर साइड सनवाइजर की बात करें तो यहाँ पे आपको मिरर विद ऑटोमेटिक लाइट मिल जाती है, वाइट, ठीक है। और अपना इंटीरियर कुछ ऐसा दिखता है यहाँ पे। ये जो मैं आपको वेरिएंट दिखा रहा हूँ ना भाई, ये ऑटोमेटिक है, यहाँ पे आप देख सकते हो। आगे बटन मिलता है, उससे आगे पीछे कर सकते हो। बाकी छोटा सा आपको आर्मरेस्ट मिलता है, इसमें कुछ रख नहीं सकते। और टू कप होल्डर भी मिल जाते हैं इसमें। यहाँ पे आपको टू टाइप है सॉकेट मिल जाते हैं। एंड आप पैसेंजर एयरबैग है वो आप वहाँ से ऑन ऑफ भी कर सकते हो, वहाँ पर डेडिकेटेड बटन दिया गया है। राइट साइड से आप इंडिकेटर एंड लेफ्ट साइड से वाइपर वॉशर कंट्रोल कर सकते हो। राइट साइड में वैसे आपको लाइट के कंट्रोल भी मिल जाते हैं एंड हेडलाइट आपको ऑटोमेटिक भी मिल जाती है। यहाँ से अपने लाइट ऑन कर सकते हो एंड सनरूफ बंद कर लो यहाँ से। एंड इसी के ऊपर आपको माइक भी मिल जाता है।
एंड दोनों साइड आपको सर के ऊपर स्पीकर भी मिल जाते हैं। बाकी फ्रंट रो का कंफर्ट एक नंबर है गाड़ी का, आराम से आप लॉन्ग जर्नी कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक पेडल्स मिल जाते हैं। अब पीछे चल के स्पेस दिखाता हूँ मैं गाड़ी का। स्पेस भाई गाड़ी में एक नंबर है, कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड रो भी एकदम कंफर्टेबल है। यहाँ पे आपको वही पियानो ब्लैक फिनिश में मिल जाता है और यहाँ से आप अपनी सीट रिक्लाइन कर सकते हो। अब मैं बैठ के दिखाऊं भाई, देख लो, खुद ही देखो कितनी कंफर्टेबल गाड़ी है। और आराम से नी रूम हेडरूम बहुत बढ़िया है भाई गाड़ी में, एक नंबर की गाड़ी है। और यहाँ पे पीछे भी आपको दो एसी वेंट्स मिल जाते हैं और यहीं से आप कंट्रोल कर सकते हो। बाकी सीट में आपको थोड़ा मैगजीन होल्डर्स मिल जाते हैं। स्पेस देखो भाई, थाई सपोर्ट सब कुछ एक नंबर है।
पार्किंग लाइट जल रही है ना।
एंड आपको इसमें फाइव हेडरेस्ट मिल जाते हैं। आर्मरेस्ट भी ऑफर कर दिया गया है बीच में two cup holders. Five headrest मिल जाते हैं, फोर आपके स्लाइडेबल है, एडजस्टेबल मतलब, एंड एक आपका स्टक ही रहता है। एंड मिडल रो में आपको वाइट लाइट मिल जाती है ऊपर की साइड। एंड कैबिन आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है। अब मैं पीछे चल के और दिखा देता हूँ इसका बूट स्पेस कितना कुछ मिलता है। बाकी कंफर्ट जो है ना भाई गाड़ी का, फ्रंट रो मिडल रो कुछ भी लगा लो आप, सब एक नंबर है। मेरे को तो बहुत बढ़िया गाड़ी लगी भाई, लेकिन पिछले वाली उसकी सेफ्टी बढ़िया नहीं थी, लेकिन हाँ फिर भी सही है। और यहाँ पे देख लो भाई, थोड़ा स्पेस मैनेज करने के लिए ना कर्वी टेल गेट दे रखा है। एंड इसमें ना आपको कोई वन क्लिक बटन नहीं मिलता, ये जो बद्दी सी दे रखी है ना इसको खींच के और तभी फोल्ड कर सकते हो इसको। अभी देखो वन फोल्ड हुई है, अभी मैं पूरा फोल्ड करके दिखाऊंगा आपको। नीचे एक और वो दे रखा है, ये देखो ज़्यादा से खींचना पड़ता है जब जाके वो होता है, और थोड़ा टाइट भी है। आप देख लो पूरी ऐसी एकदम प्लेन बूट हो जाती है। आप इसमें जर्नी तो नहीं कर सकते खैर सीट लेटा के। बाकी पीछे की साइड आपको ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिल जाता है। एंड बूट स्पेस बताऊं तो बूट स्पेस आपको 460 लीटर्स का मिल जाता है। बाकी आपको इसमें जर्नी करनी है ना तो भाई वो बिल्कुल नहीं कर सकते, सीट आप देख ही रहे हो कैसे होती है। एंड लेफ्ट साइड में आपको फ्यूल टैंक मिलता है जिसकी कैपेसिटी है सिर्फ और सिर्फ 57 लीटर्स। एड्रेनॉक्स भी मिल जाता है आपको गाड़ी में, जो कि इतना अच्छे से वर्क नहीं करता भाई बिल्कुल भी, पर्सनल ओपिनियन बताऊँ ना सही में। एंड यहाँ पे आपको ग्लव बॉक्स कूल्ड मिल जाता है थोड़ी ठीक ठाक सी स्पेस के साथ। Scorpion की बैजिंग, ये भी लेदर से कवर्ड है पूरा। एंड डैशबोर्ड आप देख सकते हो पूरा ब्लैक मैट कलर में। एंड यहाँ पे भी डोर के ऊपर देख रहे हो ना थोड़ा ब्लैक मैट मिल जाता है। एंड ग्लोबल एनकैप में इस गाड़ी ने सेफ्टी रेटिंग जो गेन की है ना वो है भाई फाइव स्टार रेटिंग। पिछले वाले से तो कंपेयर नहीं कर सकते। अब मैं इसका फुल डोर खोल के दिखा देता हूँ आपको क्या कुछ बी एच पी मिलती है। सबसे पहले तो खोलते हैं पहले, ठीक है, फिर मैं बताऊंगा क्या कुछ मिलता है इसमें।
आज पहली बार खोल रहा हूँ उसका।
सबसे पहले तो भाई इसका जो हुड है ना, एकदम भारी है एंड इंसुलेशन के लिए आपको मिल जाता है, फिर भी कवर।
भारी बहुत है। दे रखा है।
वैसे भी गाड़ी बहुत ज़्यादा साइलेंट है, लेकिन कंपनी ऑफ़र कर देती है, वो भी अच्छी बात है। इंजन आपको इसमें मिलता है ट्वेंटी टू हंड्रेड सी का, बैटरी आपको यहाँ पे मिलती है एंड निकालता है ये one seventy two B H P. ये टू व्हील ड्राइव है, फोर बाय फोर नहीं है इसमें, डीजल वेरिएंट है। और ये बाकी अभी बोनेट बंद करेंगे जब साउंड सुनना। भाई कितनी मस्त साउंड थी, एकदम भारी भरकम सा था। आपको गाड़ी कैसी लगी कमेंट करके बताना, ठीक है। एंड मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ जो कि मैं भूल गया दिखाना। फ्रंट एंड बैक में आपको कैमरा मिल जाता है महिंद्रा के लोगों के नीचे,
आगे भी कैमरा।
एंड फ्रंट में भी आपको वही सेम पोजीशन मिल जाती है। बाकी गाड़ी पूरी कंप्लीट हो चुकी है, पूरा रिव्यू दे दिया है मैंने। गाड़ी कैसी लगी कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं इसकी प्राइसिंग और बता दूँ आपको, इसकी ऑन रोड प्राइसिंग है ट्वेंटी फोर लैक्स, एकदम ऑन रोड, कोई भी एक्स शोरूम नहीं है, ऑन रोड है ट्वेंटी फोर लैक्स। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, बाय।